तो दोस्तों आज 15 डिसेंबर 2023 बात करेंगे इस फीडियो पे पावर सेक्टर की दिगज कमपनी टाथा पावर कमपनी लिमिटेट शेर के बारे में जिसकी उपर लगातार मेरा खरीदारी करने का राय था एवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम से मैं तो आज और कल हमने देखा टाथा पावर की शेर में थोड़ा सा हमें कमजोरी देखने को मिला जहां पे आज मार्केट इतना बुलिश होने के वब जुद भी टाथा पावर का शेर क्लोजिंग दिया 333 रुपए 20 पैसे पे अल्मोस्ट 0.66% गिरावट के साथ शुरू में थो बेस्ट करके मैं आपको बोल ला हूँ जो कि आपके साथ मैं शेर भी करूंगा और उसके साथ साथ आपका आगे का रननीती क्या हो सकता है टाटा पावर कंपनी शेर को लेके पूरा चर्चा करेंगे डीटेल में तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज वीडियो को बिन के अंदर कोई मतब इन क्लाइटी ना बचे जिस बैसे मैं आपको शेर करना चाहूं यह देखिए यह न्यूस पब्लिश्ट वा बेस्ट की ऑफिशियर वेबसाइट पे मतब एक्सेंज को इन्फरम किया शाम के पाच बच के तरेपन मिनिट बे तब उल्लेडी पजार क्लो वर्थ रुपीज 418 करोड तो एन्टी पीसी एक लिस्टेट कंपनी है तो एक लिस्टेट कंपनी एन्टीपी किसे पास से दोस्तों टाटा पाउर को लगबग 418 करोड का एक बहुत बड़ा कॉंट्रेक्ट मिला है तो मैं आपको थोड़ा पढ़के सुनाना चाहता हूं य यह देखे टाटा पाउर सोलर सिस्टेम जो कि टाटा पाउर का एक सब्सुटेटी कंपनी है एक रुपीज 418 करोड ओडर तो सप्लाई 152 मेगावर्ट सोलर पीवी मड्यूल फॉर एन न्टीपीसी प्रोजेक्ट एट नोक इन राजस्तान तो यहां पर एक प्रोजेक्ट क सारे सर्विस प्रोजेक्ट करने के लिए और आइटिंग यह न्यूस का इंपेक्ट आपको काफी पॉजिटिब लिए सोंबार के दिन जरूर देखने को मिल सकता है एक दिन पहले का दोस्तों मैं आपको एक और न्यूस शेयर करना चाहूंगा यह दोनों न्यूस में कन्फ को पर खास करके कंपणी को प्रोजेक्ट मिला या कॉंट्रैक्ट मिला इसके पीछे रिजन क्या है इसके पहले मैं आपको इस बात का अलर्ट बहुत ही सिम्पल है जो इस चैनल को रिगुलर फॉलो करते हूं उनको अच्छी से मालूम है आपको आज से लग बग एक मैने द आपके नेवी के नेवी डे में कुछ वहाँ पे गया था उसके बाद के अंदर पी तेजी मिला इवन लगाता कॉंट्रैक्ट भी मिला कुछ दिन पहले ये देखे कोप 28 याद होगा दुनिया के बड़े बड़े लिडर्स वहाँ पे आये थे मोधी जी भी गये थे इंडिया के रेप्रेसेंट करने के लिए और उहाँ पे हमने देखा था कि रिनीवल सेक्टर को काफी जोड दिया और उसके बात से देखी आज की मेरा बात थोड़ा बहुत मतब हो सकते हैं बहुत लोगों को दिमाग में नहीं आएगा बट फिर भी मैं बोलूंगा कि थोड़ा इस पॉइंट वी से सोचिए आज की रेट में मोधी जी क्या खा रहा है क्या पर रहा है कहा पे जा रहा है उसको फॉलो कीचिए आपको पू मैं आपको दिखाता हूं यह देखिए यह कल चौदा तरीक अपडेट है वाई टाड़ावर कंपनी टार्गेट 390 आज की रेट में शेयर चल रहा है राउंड 330 रुपए का आसपास एक डोमेस्टिक ब्रोकरेज कंपनी शेयर खान की तरफ से यहां पे वाई करने का रेटि के आसपास कंपनी के इंजिनरेट होता है तो उसके पहले मैं बोलूंगा कि यहां पर शेयर को पकर लीजे क्योंकि मतलब अभी जो सीच्वेशन है ना कंपनी को लगातार कॉर्टर थरीक अंदर बड़े-बड़े कॉंट्रेक्ट मिला है तो इस बार जो कंपनी की बैलन इस दिखाना चाहता हूं यह देखिए आज डेलीवरी का परसेंटेस देखिए आपको प्रॉपर यहां पर क्लैरिट फिकशन मिल जाएगा कि बड़े इंवेस्टर इसमें किस रेट पे परचेस करें यह देखिए आज टोटल वॉल्यूम ट्रेड वा था एक करोर सतर लाग जिसके अंदर डेलिवरी देखिए इस नौट जोक सेवेंटी फोर लैक्स अल्मोस्स सारे चुवत्तर लाग क्यूबर शेयर जोकी डेलिवरी उटा जा चुका है परसेंटेज आप डेलिवरी भी काफी हाई था 43.62 वह भी शेयर गिरावट के दिन आज की रेट परसेंट को दोस्तों डेलिवरी देखने को मिला तो यह सारे चीज की उपर मैं बेस करके बोल सकता हूं कि आगया नावले टेमपे टाटा पाउर का शेयर सिर्फ यहां पे 390 जो कि यहां पे शेयर कन की तरफ से टारफ से टार्गेट दिया 390 तो छोड़िए यह आराम से सारे 400-500 तक भ लगा प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करना साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब करके जरूर रखना और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा नेक्स्ट वीडियो जरूर देखना इरेड़ा को बर दोस्तों वीडियो आएगा आज एकदम से लोवर सर्क्रिल लगा आयर बात करें आज तो थोड़ा बहुत करेक्शन जरूर देखने को मिला था फिर भी शेयर जो है आपको बात जोन पर मिल चाहेगा 78.6 जिसका आरेस इंडेक्स का नंबर निकल करा रहा है दो दिन मतब एक दिन पहले लास्ट डेम ने देखा था अपना आल टेम हाई टच किया उसके बाद थोड़ा थोड़ा हमें कमजोरी देखने को अब क्यूंकि देखे शेयर ओलेडी काफी अत्यक चल चुका है तो कोई भी शेयर देखे इतना मतब शौर्ट फ्रेम में कितना जबर्दस रिटन दिया शेयर चल रहा तो यह देखे नवेंबर की शुरू में अगर ह बहुत जल्दी यह शेयर आपको सारे 300 के उपर भी देखने को में लगा फिर मैं बोलूंगा आपको कि हमेशा प्रिकॉशन लेना चाहिए तो सबसे वहली बात मंडे के दिन क्या आपको भाई करना चाहिए तो देखे सबसे वहले आप खुझ से पूछे कि आपके अंदर क् स्ट्राइची के उपर इंवेस्ट करना शूरू कर दिजिए थोड़ा से एक्सपेंसिब जोन पर है स्टेल मैं बोलूंगा आपको लॉंग टम में ज़रूर फाइदा मिलेगा और दूसरी पॉंटर पर सबोस आपने इस लेवल पर बाई किया और अपने देखा कि शियर नी से में तब आप जाके देखना लॉंग टम में अच्छा बेनिफिट मिल सकता है और दूसरी पॉंट देखिए जो बोलिंजर बैंड का अपर बैंड है वह भी देरे देखिए उपर की दरफ शिफ्ट होना शुरू हो चुका है मतब काफी उपर महुच चुका है सारी तीन सो तो मोस्ट प्रवड़ी देखे मंडे के दिन आपको शियर तीन सो चाली से लेके सारी तीन सो का आसपास जरूर देखने का पूरा पूरा चांस है मैं भी दोस्तों मैं क्लियर कर सका हूं प्रॉपर क्लार्टी दे पानाओ आप सभी को बाकी फिर भी कोई डाउट से प्लीज जय हिंद!